Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Security Printing and Minting Corporation of India Limited SPMCIL Miniratna सरकारी कंपनी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2023। टेंशन मत लो, WITHOUT GATE score selection होने वाला है। यस, यहाँ पर ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। Permanent Job आपकी रहने वाली है, जहाँ पर सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं ई टू लेवल की, यानी 15 लाख पर एनम ग्रॉस सीटीसी आपकी रहने वाली है। रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, फिर आपको नौकरी मिलने वाली है। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important, B B tech in computer science या IT या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन वाले बच्चे ये अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पर मिनिमम 3 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस चाहिए, फ्रेशर्स के लिए ये जॉब नहीं है। तो अगर आप फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में इंटरेस्टेड हो तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो बच्चे इंटरेस्टेड है और यहाँ पर एलिजिबल भी है। ठीक है, चलिए अब डिटेल में बात करते हैं। जैसे आप देख सकते हो करियर सेक्शन में जाओगे तो सबसे पहली जो नोटिफिकेशन है, online application for the post of deputy manager IT at the rate E two level position, इस पर आपको क्लिक करना है। व्यू डिटेल पर क्लिक करोगे तो पीडीएफ ओपन हो जाएगी। क्लिक here to apply पर क्लिक करोगे तो फिर एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिटेल पीडीएफ जो 24 दिसंबर 2022 को निकाला गया था। मैं वीडियो थोड़ा सा लेट बना रहा हूँ। वैसे SPMCIL एक मिनी रत्न सरकारी कंपनी है, सीपीएसई कंपनी है, क्योंकि fully owned by government of India है। ठीक है, चलिए आगे लेकर चलता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो 4 पोजीशन है। यहाँ पर application developer, cyber security, open source application developer, IT hardware and networking, ऐसे 4 पोजीशन है। और स-, यहाँ पर आप सैलरी देख सकते हो, नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर बताई गई है। कुछ पोजीशन में अनरिजर्व्ड अप्लाई कर सकते हैं तो कुछ पोजीशंस में अनरिजर्व्ड अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। अपर एज लिमिट 35 इयर्स कहा गया है, बट अगर आप स्पेशल कैटेगरी से हो, S C S T, O B C, P W D candidates, तो आपको यहाँ पर भी रिलैक्सेशन मिल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पर डेप्यूटी I T manager. यहाँ पर अगर आप एप्लीकेशन डेवलपर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो B B tech in computer science, I T, electronics and telecommunication वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम 60% आपका मार्क्स होना चाहिए या फिर इक्विवेलेंट सी जी पी ए। आपका 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए as an executive in the relevant functional area, as an officer या एग्जीक्यूटिव इन पीएसयू गवर्नमेंट या रेप्यूटेड प्राइवेट कंपनी जिनकी टर्नओवर जो है 50 करोड़ से ज़्यादा है। और मैंडेटरी कंपलसरी स्किल है कि आपका उस डोमेन में नॉलेज होना चाहिए। डोमेन कौन सा है, सी हैश या जावा या जावा स्क्रिप्ट या A S P dot net या पी एच पी। ठीक है, अब यहाँ पर नेक्स्ट जो है वो है साइबर सिक्योरिटी। तो डिग्री तो सेम मांगी गई है, ठीक है, उसके साथ साथ यहाँ पर specialisation in cyber security at post graduate level या फिर सर्टिफिकेशन आपके पास होना चाहिए in any of this field.
और उसके साथ साथ मैंडेटरी एक्सपीरियंस होना चाहिए, यहाँ पर बताया गया है तीन साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस किस डोमेन में होना चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर deputy manager IT open source application developer, जहाँ पर आप देख सकते हो अगेन यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। डिग्री के साथ साथ एक्सपीरियंस जो है वो होना चाहिए डेटाबेस मैनेजमेंट में, ठीक है, तो आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है आईटी हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग, क्योंकि नेटवर्किंग आ गया तो यहाँ पर सीसीएनए का सर्टिफिकेशन नेसेसरी मांगा गया है, वो नहीं है तो बाकी कुछ आपके पास होना चाहिए, ठीक है, डेटा एडमिनिस्ट्रेटर या फिर नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है। चलिए अब पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस अगेन यहाँ पर उस रिस्पेक्टिव डोमेन में मांगा गया है, है तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो चार पोजीशन में से ऑब्वियसली बात है आपका एक्सपोजर किसी एक ही डोमेन में होगा, इसलिए आप कोई एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, सभी में अप्लाई नहीं कर पाओगे। इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो last date for the online application is twenty third January. मैं नाइनटीन जनवरी को ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर एज लिमिट पर रिलैक्सेशन दी गई है जो मैंने स्टार्ट में भी बता दिया था। एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें जो बहुत ज़्यादा दुखद है और बहुत ज़्यादा सैड है कि सिक्स हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है for the general E W S O B C candidates. वही अगर हम स्पेशल कैटेगरीज की बात करें S C S T P W D categories, तो टू हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर एप्लीकेशन फीस है। सिलेक्शन प्रोसेस दो पार्ट में बटा हुआ है, सेवेंटी फाइव परसेंट आपका ऑनलाइन टेस्ट है, ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू में वन इस टू फोर का रेशियो रखा गया है। इसके अलावा अगर बात करें तो ऑब्जेक्टिव ऑनलाइन टेस्ट होगा, यानी एमसीक्यू रहने वाले हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो वन ट्वेंटी क्वेश्चन जो पांच सेक्शन से बटे हुए हैं। तो एक तो डोमेन हो गया कोर और बाकी हो गया आपका नॉन टेक। तो टेक प्लस नॉन टेक का एग्जाम 120 क्वेश्चन, 150 मार्क का, Hindi and English language except English language section, ठीक है। कंपोजिट आपका यानी इतना समय दिया जाएगा, दो घंटे आपको दिए जाएंगे। सेंटर जो है वो रखा गया है पैन इंडिया तो नहीं कहूँगा बट ठीक ठाक लोकेशन रखी गई है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें हाउ टू अप्लाई में तीन बातें हैं, एक तो एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, पेमेंट कैसे करना है, डॉक्यूमेंट स्कैन एंड अपलोड क्या यहाँ पर साइज एंड क्राइटेरियाज रहने वाली है। तो सभी के बारे में डिटेल जानकारी दे रखी है, पीडीएफ के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जा करके यहाँ से पढ़ सकते हो। तो हर एक पॉइंट डिटेल में दिया गया है, उस हिसाब से आपको अपलोड करना है। इसके अलावा अगर बात करें तो फिर यहाँ पर आप देख सकते हो पीडीएफ बहुत बड़ी है, मैंने सारा इंपॉर्टेंट डेटा हाईलाइट कर लिया है, ठीक है। तो एक तो ये है कि आपका एग्जीक्यूशन बॉन्ड होगा, यानी आपको मिनिमम तीन साल का सर्व तो करना ही पड़ेगा, और अगर आप नहीं करते हो तो बीच में आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि ऐसा हो सकता है बड़ी अपॉर्चुनिटी आ जाए, आपका मन रहे कि आपको छोड़ना है तो पेनल्टी चार्ज रहती है। आपको एक पोस्ट के लिए ही अप्लाई कर सकते हो, एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, ये मैंने स्टार्ट में भी बता दिया था। बस इतना ही है ये पीडीएफ में। आई होप आपको हर एक चीज़ इस पीडीएफ से समझ में आ चुकी है। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya.